बिजनोर में जमात इसलामी हिंद ने तीन तलाक के मुद्दे पर देश फर में जाबरुकता अभ्यान चलाया जा रहा है इस अभ्यान के तहट जमात के कारिय करताओं ने तीन तलाक के मुद्दे पर एक कॉंफरेंस की जिसमें जमात इसलामी हिंद के अध्यक्ष डॉक्तर एमेस अंसारी ने बयान कर कहा कि कुरान में कहीं भी तीन तलाक की इजाज़त नहीं है एक दफ़ा में एक ही तलाग दे सकते है तीन तलाग नाजायज है उन्होंने यह भी कहा कि जो मुस्लिम महिला है तलाग शुदा है उनकी सहायता जमारत इसलामी हिंद करेगी जमारत इसलामी के जनपत अध्यक्ष फारुप साहब एकबाल साहब मसदूरि खाह साब, मैबूर विलाहि साब, मीडिया बंधूओ और सभी साथियो मेरी तरस से आप सब को सलाम और आदाब आज हम यह इस प्रेस कॉनफेंस के माध्यम से दो-तीन बाते हम आम जन तक पहुंचाना चाह रहे हैं पहली बात तो यह कि समाज में किसी भी समाज में चाहिए वो हिंदू समाज हो या मुस्लिम समाज हो जो कुछ भी समाज में लोग करते हैं यह आवशक नहीं है कि वोही धर्म हो बिगाड दिन बदिन बढ़ता जा रहा है मैं एक दो उदाहरणों के माध्यम से यह इसपस्ट करना चाहूँगा कि जो कुछ लोग करते हैं वो उनकी अपनी करनी होती हैं धर्म के आदेश और इश्वर के निर्देश अक्सर उससे अलग होते हैं जैसे उदाहरण के तोल पे हमारे समाज में बड़ाई है जाती प्रथा यह मसलिम समाज में भी उसी प्रकार से यह बराई मوجود है जिस प्रकार से और समाजों में हम ये देखते हैं जबकि धर्म में इसकी कोई गुंजाईश कहीं दूर दूर तक नहीं मिलती और पुरान में इसको इसकी भचना की गई है और जाति पत्था और जाति के राधार पर धेद भाव करने वानों को सख्त अजाब यानि सजा की बारे में कहा गया है कि उनको सजा का भोगी होना पड़ेगा इस समय जो मुद्ध हमारे सामने है तीन तलाग और एक तलाग को लेकर ये मुद्ध भी समाज में पहली बार नहीं उठा है इससे पहले भी उठता रहा है और हमने जमाद इस्लामी के तरफ से पहले भी लोगों को इस संब्ध में शिक्षित करने का प्रयास किया है कि धर्व के अनुसार तलाग सिर्फ एक है और एक तलाग देना ही परियाब्ध होता है तरीका ये है कि जब पत्नी में संब्ध अच्छे न हो और विगाड चरम सीमा पर बहुच चुका हो तो उसका तरीका ये है जब कोई चीज तो लजने की चांस न हो तो पती को ये अधिकार दिया गया है मैं कुरान में कहीं भी तीन तलाग की परिशन नहीं है एक घटना जो नबी करीजित की जमाने में हुई जो मैंने आपके सांदे रहुए परिशन नहीं है एक दफा में एक तलाग एक दफा में केवल एक तलाग ही दे सकते है तीन तलाग एक साथ देने का पूरे बाहां को नहीं हुई अगर तीन तलाग देने जाए तो वो मानने पुड़ाई नहीं हुई मान तीन तलाग आपने कहा नहीं हुई गटना एक ही हुए चेक साहब ने एक साथए तरा कि लाक लिए तो एक वाक्त पर तो क्या एकixa भादार बार का दो यह क्या भादर पार के ओंगे वानिया जाए कि बेखी हमारे ऐस्थानमी करती है कि विश्वरिक बार्डत पर जाती है इसी तरह से सुनियों में भी एहले हदीश और बहुत सारे मस्लख के लोग तीन तलागों या तीस तलागों उसे केवल एक मान दें लेकिन फिकह हन्फी जिसके मानने वाले भारत में लगवग सतर परसंट मुसल्मान हैं खास्तों से इंडियन सब कांटिनेंट में जिसमें भारत पाकिस्तान बगला देश श्रीलंगा यह सब आते हैं तो सतर परसंट क्योंकि हन्सी लोग हैं वो तीन तलागों तीन ही मानते हैं और वो उसके बीशे उसी हदीस का प्रमार पेश करते जो मैंने आपके सामदे रखी तो समस्या यह है कि जब एक बहुत बड़ी मजार्टी जिसकी जनसंख्या सतर परसंट है वो तीन तलागों तीन ही मानती है यद्दे पर उसे वो गलत मानती है उस तीन तलाग को एक साथ देने को भी मो बलत मानती है और इस्लामी कानून अगर हो और इस्लामी अदालत हो तो तीन तलाग देने वाले को असी कोड़े लगाए जाएंगे लेकि चुकि इंप्लिमेंटेशन हुआ है तो इसलिए बोग सतर परसंट आबादी जो मानती है कि तीन तलाग ना दिया जाए यदि अगर कोई देता है तो उसे इंप्लिमेंट किया जाए इसलिए विए पिट्वेशन है कि आप तीन तलाग किसी तमसे ना दो यह हाम है नाचाइज है दलत है यह अज़श जाए तो फिर वे इसलिए लोग जब्योग जाए आं ए आ कि झाल